बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। बच्चों, कहानी एवं उपन्यास में अंतर, ये हिंदी का एक टॉपिक है और हिंदी में ये क्वेश्चन आपका, आप किसी भी परीक्षा में बैठ रहे हो, जैसे टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, इलेवेंथ में, जिस भी क्लास में हो आप हो, आप किसी भी बोर्ड से हो, तो उसमें एक जो प्रश्न पूछा जाता है कहानी एवं उपन्यास में अंतर। यूट्यूब पे इस क्वेश्चन को कई लोगों ने कई प्रकार से पढ़ाया, आप बस देख सकते हैं, कई वीडियो आपको मिल गए होंगे, आपने देखे भी होंगे और मिल भी जाएंगे। लेकिन मैंने जो पढ़ाया है आप देखिए किस प्रकार का आपका प्रश्न बहुत अच्छी प्रकार से समझाने की कोशिश की है, आप लोग इसको अच्छी प्रकार से समझ सकते हैं। देखिए बच्चों, कहानी एवं उपन्यास में अन्तर, तो आप लोग देख सकते हैं कहानी और उपन्यास में अन्तर को अच्छी प्रकार से। बच्चों, कहानी जो होती है, कहानी में किसी एक घटना का वर्णन होता है। जैसे कोई घटना है ना, सिर्फ उसी घटना पर एक वर्णन होगा, उसे हमने क्या नाम दे दिया, कहानी दे दिया। सपोज that किसी की घटना है, कोई घटना घटित हो गई तो उसकी बस एक कहानी बना दी आपने, वो है। जबकि जो उपन्यास होता है ये बहुत सारी घटनाएं होती है ना, उन पर आधारित होता है। बहुत सारी घटनाओं का एक जोड़ होता है, उसे हम लोग उपन्यास कहते हैं। बहुत सारी घटनाएं जोड़ जाड़ के, जैसे दस घटनाएं तो उसको एक उपन्यास का नाम दे दिया, ठीक है ना। दूसरा है, कहानी का जो आकार होता है ना, वो क्या होता है, छोटा होता है। जबकि जो उपन्यास होता है इसका आकार होता है ना बच्चों, ये बड़ा होता है। उपन्यास बड़ा होता है और कहानी क्या होती है, छोटी होती है। कहानी में जिज्ञासा अधिक होती है। जिज्ञासा का मतलब ये होता है कि कहानी जब कोई व्यक्ति सुनाता है तो उसको सुनने की जो इच्छा होती है हमारी, वो ज़्यादा होती है। हम कहते हैं आगे, हाँ हाँ, इस तरीके से बोलते हैं। जबकि उपन्यास में क्या होता है, जिज्ञासा थोड़ी कम होती है, जानने की जो इच्छा होती है वो थोड़ी कम होती है। जबकि कहानी व्यक्ति कोई सुनाता है तो उसमें जानने की इच्छा हमारी ज़्यादा होती है। कहानी में पात्रों की संख्या कम होती है। कहानी में जो पात्र होते हैं उनकी संख्या क्या होती है, कम होती है। जबकि उपन्यास में पात्रों की संख्या अधिक होती है। मतलब कहानी में कम ही लोग आपको मिलेंगे, मतलब जो भी जिन्होंने काम किया है। क्योंकि उपन्यास में क्योंकि बहुत सारी जो घटना है तो बहुत सारे लोगों से, बहुत सारे पात्रों से हमारा पाला पड़ेगा, तो उपन्यास में बहुत सारे पात्रों की संख्या होती है। परीक्षा प्रेमचंद्र द्वारा लिखित एक कहानी है, जबकि जो गोदान है ये प्रेमचंद द्वारा लिखित एक उपन्यास है। तो बच्चों, ये अंतर आपके एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अच्छी प्रकार से समझा भी आपने होगा, ठीक है। तो मैंने आपको ये कहानी उपन्यास में अंतर बताया। अगर अच्छा लगा हो तो बच्चों वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए, ठीक है बच्चों। चलिए नमस्कार।